तो welcome to hitechdigi dot in. तो दोस्तों मैं आपके लिए आया हूँ oxygen OS पे एक और update. वैसे मैंने अभी इस पे रिसेंटली दो तीन update और रिलीज़ किए थे, लेकिन मैंने उस पर वीडियो नहीं बनाए क्योंकि वो इंक्रीमेंटल update थे और ये मेजर update है। और इसमें क्या क्या ऐसा चीज़ें फिक्स है, एक तो रिस्टार्ट you I fix है, ओ टी जी फिक्स है और बहुत सारी चीज़ें फिक्स है जो मैंने इस सप्ताह में आपके लिए फिक्स करी है। और चेंज लॉग काफ़ी बड़ा है तो मैं आपका टाइम इसमें ज़्यादा वेस्ट नहीं करूँगा। अगर आपको रीड करना है चेंज लॉग्स वगैरह तो आप मेरे xda पोस्ट पे रीड कर लेना अच्छे से। अब मैं आपको बताता हूँ इसको इंस्टॉल करने का तरीका, लेकिन मेरी आपसे पहले एक रिक्वेस्ट, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो और वीडियो को भी लाइक कर दो, क्योंकि ये सारी चीज़ें मैं आपके लिए करता हूँ। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। अगर आपको fingerprint से बहुत ज़्यादा लगाव है तो भाई update मत करना, क्योंकि मैं आपको फोर्स नहीं कर रहा हूँ इसको update को इंस्टॉल करने के लिए। अपने color os six में बढ़िया रहना, क्योंकि मैंने इसमें पूरी कोशिश की है उसको फिक्स करने के लिए, लेकिन नहीं हो पाया। तो आगे आपकी इच्छा, अगर आपको मूव मोड इस पर करना है तो अपनी इच्छा से करना है, मेरे हिसाब में आप कोई फोर्स नहीं कर रहा हूँ इस चीज़ के लिए, ठीक है। चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो इसके लिए चाहिए आपको unlock boot loader with custom recovery install. अगर आपका फ़ोन अनलॉक नहीं है और रिकवरी इंस्टॉल नहीं है तो मैं नीचे एक डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दे दी है, वहाँ से आप अनलॉक और custom रिकवरी भी इंस्टॉल कर लेना। और आपका फ़ोन color os six में भी अपडेटेड होना चाहिए। और जो यूज़र्स oxygen OS पे हैं ऑलरेडी तो उनको भी क्लीन इंस्टॉल इसको करना पड़ेगा, यानी फ्रेश इंस्टॉल इसको आपको करना पड़ेगा। तो तीन फाइल आपको डाउनलोड कर लेनी है और ये फाइल आपको मिलेगी मेरी xda पोस्ट पे। एक तो है rom और दूसरी है रूट करने की और थर्ड है ऐप्स की, जो आपको एक्सट्रैक्ट करने पड़ेंगे। अभी आगे मैं वीडियो में आपको बताऊंगा। तो ये तीन फाइल आपको डाउनलोड करके अपने फ़ोन को कर देना है रिकवरी में रिबूट। I hope आपने अपने फ़ोन को अनलॉक कर लिया होगा। थोड़ा वेट करना है, volume down and power की को दोनों को होल्ड करना है ताकि आप अपने रिकवरी मोड में जा सकें। अब यहाँ से ये लिखा हुआ आ रहा है तो इस पर आपको यहाँ आना, वॉल्यूम डाउन की दबानी है। रिकवरी मोड पे दिख रहा है, यहाँ से आपको पावर बटन दबा देनी है ताकि आप इसको सेलेक्ट कर पाएँ। यहाँ से आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने system का पूरा बैकअप आपको क्रिएट कर लेना है। कोई भी चीज़ मिस मत करना। system, vendor, data, boot जैसा दिख रहा है स्क्रीन पे, इसको आप किसी सेफ लोकेशन यानी कोई सेफ अदर स्टोरेज रहता है उस पर आप कॉपी कर लेना, ताकि आपका फ़ोन अगर यदि कोई प्रॉब्लम आती है तो आप उसको रिस्टोर कर पाएँ। तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ है, ज़रूर करना आप सबसे पहले। तो मैं बैकअप इसका पूरा ले लूँगा अपने फ़ोन का, ऐसे ही आपको भी बैकअप अपने फ़ोन का क्रिएट कर लेना है।
अब आपको यहाँ आना वाइप पे। अब ये rom इंस्टॉल करने का तरीका है, यहाँ पे आपको यहाँ आना एडवांस वाइप पे क्लिक करना है उस पर। यहाँ पे आपको system, डाल्विक आर्ट केस और वेंडर डेटा केस, इस पर सब पे टिक कर देना है आपको। और नीचे दिखा हुआ है स्वाइप टू वाइप, तो आपको स्वाइप करके उसको वाइप कर देना है। बहुत आसान तरीका है, बस आप फॉलो करते आएंगे तो सिंपली आपका इंस्टॉल हो जाएगा, इतना कोई कठिन नहीं है। बैक करना है, बैक करना है, यहाँ से आपको आना है रिबूट और रिकवरी पे रिबूट करना है, वापस system पे रिबूट नहीं करना है आपको। थोड़ा वेट करना है। अब आपको क्या करना है, अब आपको करना है rom इंस्टॉल। तो यहाँ पे आपको करना है इंस्टॉल पे क्लिक, और यहाँ आपने rom अपने डाउनलोड करी थी तो उस पर आपको क्लिक करना है। तो जी मेरी rom थी O S B three R two X two dot zip, तो मैं इस पर सिंपली क्लिक करूँगा और यहाँ से नीचे से मैं उसको स्वाइप टू फ्लैश कर दूँगा। तो जैसा मैं वीडियो में दिखा रहा हूँ आपको वैसे ही करते आना है। और ये आपको बोलेगा वीडियो को सब्सक्राइब एंड लाइक करने के लिए, तो ज़रूर कर देना भाई, नहीं तो भाई बूटलूप हो जाएगा, आगे आप जिम्मेदार। थोड़ा सा वेट करना है, ये समथिंग पाँच मिनट इसमें टाइम लग जाएगा, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको इंस्टॉल होने के लिए। तो मैंने वीडियो स्किप कर दी ताकि ज़्यादा ये टाइम ना ले। और इसके बाद आपको करना है, अभी system पर आपको रिबूट नहीं करना है, आपको सीधे फिर से रिकवरी पे ही रिबूट करना है, क्योंकि अब आपको करना है माजिस को इंस्टॉल। माजिस है क्या, माजिस रूट करने के लिए हम यूज़ करते हैं, और उस पर आप साथ में अपने बैंक से ऐप्स भी हाइड कर सकते हो ताकि आप बैंक के ऐप यूज़ कर पाओ। तो ये मैं इसको सिंपली यहाँ से इंस्टॉल कर दूँगा। जैसा मैं आपको बताते आ रहा हूँ सिंपली आपको वैसे करते आना है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और आपने अगर वैसे नहीं किया तो दिक्कत आएगी। अब आपको रिबूट system पे क्लिक कर देना है ताकि अपने ये system में बूट हो। थोड़ी देर शांति रखनी है, कोई जल्दबाजी नहीं करनी है। और मैं आपको बताना भूल गया कि इसमें आपका इंटरनल मेमोरी आपकी फॉर्मेट नहीं होगी, ठीक है। तो ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखना, मतलब आपका अगर जो rom आप फ्लैश करते हो तो आपकी जो इंटरनल मेमोरी है वो सेव रहेगी, वो फॉर्मेट नहीं होगी। तो ये आप एनिमेशन देख सकते हो।
थोड़ा इंतज़ार करना है, समथिंग पाँच या दस मिनट लगेंगे। और ये आपको वार्निंग दिखाई देगी, इसको सिंपली आपको इग्नोर कर देना है ओके पे क्लिक करके। अब आपको इसको कर देना है अनलॉक और यहाँ से आपको आना है अलाउ कर देना है सिंपली। यहाँ से आप चले आना सीधे सेटिंग्स पे, जैसे मैं आपको दिखा दे रहा हूँ वैसे आपको करते आना है। यहाँ पर आपको यहाँ आना बटन एंड जेस्चर पे, यहाँ पर बटन्स पे क्लिक करना है। जो बैकलाइट का जो ऑप्शन दिया है, जो हमारे पास प्रेजेंट फिजिकली अवेलेबल नहीं है तो इसको ऑफ कर देना है और आपको ऑन स्क्रीन नेविगेशन बार को ऑन कर देना है क्योंकि ये हमको चाहिए होगा। इसके बाद हमको क्या करना है, बैक पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपको डिस्प्ले पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको बैकलाइट भी डिसेबल सॉरी ब्लिंक लाइट आपको डिसेबल कर देनी है क्योंकि ये भी हमारा realme two pro पे है नहीं। अब आपको यहाँ आना है नीचे अबाउट फ़ोन पे ताकि हम डेवलपर ऑप्शन इनेबल कर सकें। यहाँ से आपको O S remix P three by R two X two पे सात बार टैप करना है और यहाँ पे आपको आना है system पे, फिर आपको आना है डेवलपर ऑप्शन पे, स्क्रॉल डाउन करना है यानी आपको नीचे आना है। यहाँ आपको दिखाई देगा एनिमेशन स्केल, तो जी पॉइंट फाइव भी सेट कर सकते हैं या फिर आप उसको ऑफ भी कर सकते हो। मैं ऑफ करना ज़्यादा पसंद करूँगा क्योंकि इससे पावर सेव होती है इसलिए। और साथ में अपना एडवांस रिबूट का भी कर दूँगा इसमें, आपको चाहिए होगा तो कर देना, नहीं तो मत करना, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है ये। अब आप देख सकोगे कि आपके जो फ़ोन की लाइट है बहुत डिम है, तो इसको भी फिक्स करने का मैं तरीका आपको बताता हूँ और बस आपको फॉलो करते आना है वीडियो। फाइल मैनेजर पे आना। अब जो आपने ऐप्स की जो zip डाउनलोड करी थी आपको सिंपली इसको अनजिप कर देना है, जो दिखाई दे रही है। तो मैं इसको एक्सट्रैक्ट कर लूँगा। जैसा मैं आपको बता जा रहा हूँ वैसा आप करते आना, पूरा इंस्टॉल हो जाएगा। अब मैं पहले क्या करूँगा, इंस्टॉल टर्मक्स जो दिखाई दे रहे हैं तो मैं इसको इंस्टॉल कर लूँगा, डन कर दूँगा इसको। अब जो माजिक्स था अपना वो अगर आपका इंस्टॉल नहीं हुआ तो वो हो जाएगा, आपका इंटरनेट बस आप चालू रखना, इंस्टॉल हो जाएगा, लेकिन पूरा अपग्रेड मत कर देना, जैसा लिख रहा है अप टू डेट तो इतना मत करना, बस आपको एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है वो अपने आप हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं कि हमारी एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुकी है इंटरनेट की मदद से। अब आपको करना क्या है, कोड कॉपी करना है। तो ये आपको टी एक्स टी फाइल मिल जाएगी उसी zip के अंदर, ऐप्स वाली zip के अंदर। तो मैं इसे क्रोम पे ओपन कर लूँगा, जिस पर आपको सूटेबल लगे आप उस पर ओपन कर लेना। बस आपको कॉपी करना कोड, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। ये कोड दिखाई देगा आपको सेट प्रो वगैरह ब्राइटनेस का, तो ये सिंपली आपको सेलेक्ट ऑल करके इसको कॉपी कर लेना है।
फिर आपको यहाँ आना है, टर्मक्स पे वापस जाना है। यहाँ पे आपको कमांड टाइप करनी है, तो मैं आपको बताते जा रहा हूँ, बस आपको फॉलो करते आना, ज़्यादा कुछ नहीं है, आप भी कोडर बन जाओगे आज तो। एस यू लिखना है, जिस सुपर यूज़र की परमिशन रहती है, एंटर कर देना है, ग्रांट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद जो आपने कोड कॉपी किया था उसको आपको सिंपली पेस्ट कर देना है। तो जो मेरा ब्राइटनेस वाला कोड था मैं इसको एंटर कर दूंगा ताकि वो एग्जीक्यूट हो जाए। इसके बाद मैं क्या करूँगा, रिस्टार्ट करूँगा और आपको फिर देखने को मिलेगा कि आपकी जो ब्राइटनेस थी वो फिक्स हो चुकी है। तो ये जो वार्निंग आई करेगी तो उसको आपको सिंपली इग्नोर कर देना है। अब आपको यहाँ आना है फाइल मैनेजर पे। अब जो मेरे बाकी बचे ऐप्स थे मैं उनको भी इंस्टॉल कर लूँगा ताकि इन फ्यूचर मुझे कोई दिक्कत ना हो। गैलरी यूज़ करूँगा, जे मेरा जो मेमोरी कार्ड की जो फ़ोटोज़ वगैरह है इसमें मेरी वो सारी व्यू हो जाएंगी। तो यह आपको इंस्टॉल कर लेना है, डन कर देना है। कैमरा पेज भी इंस्टॉल कर लेना है जो हमारी कैमरे में मदद करेगा। जे कैमरा जे पेज कैमरा जो है जे सेम है, थोड़ा ओप्पो कैमरा जैसा है। उसके बाद आपको जी कैम भी इंस्टॉल कर लेना है जो बहुत अच्छी फ़ोटो खींचता है। Then colour O S, तो ये थोड़ा टाइम लगाएगा इसको इंस्टॉल, आपको डन कर देना है। अब एक और चीज़ मतलब जो बहुत ज़रूरी है, जो आपको फ़ोन में एक चीज़ देखने को मिल जाएगी, जो मीडिया वॉल्यूम आप सेट नहीं कर पाते, यानी आपको फ़ोन अपना वाइब्रेट वगैरह करना है तो आप इससे कर सकते हो। आपका फ़ोन कोई रिस्टार्ट नहीं होगा बीच बीच में, तो ये इससे आप पूरा अपना सेट कर सकते हो और साथ में सेटिंग्स से भी सेट कर सकते हो। ये मीडियम वीडियो वॉल्यूम है, नीचे वाला रिंगर मोड है और बीच वाला अलार्म मोड है। तो ये सारी चीज़ें आपकी हो चुकी हैं सेट और आप इसको कर सकते हैं यूज़ बिल्कुल विदाउट एनी प्रॉब्लम। अगर कोई दिक्कत आती है तो कमेंट डाउन कर देना ताकि मैं आपकी हेल्प कर सकूं। और जितनी अगर मैं बिज़ी रहा तो नहीं कर पाऊँगा, और अगर फ्री रहा तो मैं बिल्कुल आपको डेफिनेटली रिप्लाई करूँगा। और आपको एक साथ में आपने देखा होगा मैंने अभी शुरुआत में जो बोला welcome to high tech dot digi dot in, तो वो मेरी फ्रेंड की वेबसाइट है। मैं कोई स्पॉन्सरशिप वगैरह नहीं कर रहा हूँ, ना ही मुझे कोई इस चीज़ के रुपए मिल रहे हैं, लेकिन आप उस वेबसाइट को ज़रूर विजिट करना, उस पर आपको डिजिटल मार्केटिंग की सारी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाएगी। तो एक बार ज़रूर डेफिनेटली इसको विजिट करना और वहाँ कमेंट भी डेफिनेटली सॉरी कमेंट भी करना बिल्कुल। ये मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, इतना कर देना, क्योंकि हम अगर थोड़ा सा बढ़ रहे हैं आगे तो साथ में हमारे फ्रेंड्स जितने हैं वो भी बढ़ जाने चाहिए। हम ऐसा हमें एक दूसरे के प्रति सोचना चाहिए।
बस इसी के साथ यहीं वीडियो हमारा एंड होता है और आप इसको बिल्कुल यूज़ कर पाओगे विदाउट एनी प्रॉब्लम। और हम इस पर वीडियो पे एम करते हैं वन के लाइक्स का और फाइव के सब्स का, ठीक है। आपने उस पर नहीं किए थे तो भाई अगर नहीं करते हो तो फिर मैं सारा काम बंद कर दूंगा, फिर सोच लेना कि कौन बनाएगा ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो डेफिनेटली आपको ये कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक भी, तो सारी चीज़ें आपको कर देनी है, ठीक है। मिलते हैं आपसे बाद में, see you later, take care, bye. Channel को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को भी लाइक कर देना और साथ में बेल आइकॉन को भी हिट कर देना। मैं ऐसी ही आपके लिए चीज़ें लाते रहूँगा, भला ही मुझे कुछ <laughs> इनकम ना हो रही हो उससे ज़्यादा, ठीक है। तो मिलता हूँ आपसे बाद में, टेक केयर।